तो बढ़ते हैं तफसिलात की जानिब तो बरतवानिया के हुकाम की तरफ से कहना है के करोना पबन्या खतम होने के बाद भी फ्रांस के शेहियों के लिए कॉरंटाइन की शर्ट बरकरार रहेगी अगर उन्होंने दो डोजिस भी वेक्सिन्स की लगवाई होंगी तो फिर भी उनको कॉरंटाइन करना पड़ेगा स्वी जानिब लंदन हाई कोड ने पाकिस्तान को रेड लिस में डालने के बरतवानी हकूमत के फैसले को दुरूस करा दे दिया लंदन हाई कोड ने अपने फैसले में कहा है के पाकिस्तान को रेड लिस से निकालने का फैसला बरतवानी हकूमत ही कर सकती है वबा से निमटने के लिए हकूमत के फैसले दूस्त हैं ख्याल रहे के पाकिस्तान को रेड लिस्ट में डालने के बर्तवानी हकूमत के फैसले के खलाफ बरिस्टर जोहाब जुमाली समेद तीन पाकिस्तानियों ने अदालत से रुजू किया था लंदन हाई कोट में दायर दर्खास में मौाकिफ इक्तियार किया गया था कि पाकिस्तान में केसिस कम होने के बावजूद बारस से पहले क्यूं रेड लिस्ट में डाला गया लेकिन अब एक बार लंदन हाई कोट ने भी पाकिस्तान को रेड लिस्ट में डालने के बर्तवानी हकूमत के फैसले को दूसकराद देते हुए कह दिया है कि हकूमत के फैसले दूस्त हैं आने वाले वक्त में पाकिस्तान इंगलेंड की रेड लिस्ट से कब निकलता है ये अभी कुछ भी इसके बारे में कहना कबल अज़ वक्त होगा दूसरी जानिब यूके हकोमत ने बुद के रोज अलान किया है कि वो स्पेन के जज़ीरे को एक बार फिर ग्रीन लिस्ट से निकाल कर अंबर लिस्ट में डालने जा रहे हैं फैसले की वज़ा जज़ीरे में बढ़ते हुए करोना केसीज हैं इस एकदाम की वज़ा से खुबाय सियाहत के अंदर बेचैनी पैदा हुई है क्योंके बर्तवानी शेहियों के लिए एक बार फिर मसाइल पैदा होंगे क्योंके ये जज़ीरह उनका पसंदीदा सियाहती मुकाम रहा है कि बलेरियक जजीरा इनका पसंदीदा सियाहती मुकाम रहा है ताहम अब की बार इस एकदाम में कुछ नर्मी करते हुए बटवानी हुकाम ने अंधिया दिया है कि स्पेन से वापिस लोटने वाले मुसाफिर जो मुकमल तोर पर वेक्सिनेट होंगे कॉरंटाइन नहीं किया जाएगा अनी सेक्टरी ब्राइट ट्रांसपोर्ट ग्रांट शॉप ने अलान किया है कि नई पाबन्यों का इतलाक 19 जुलाई पीर के रोज सुबा चार बजे से होगा के मजूदा रूल से इंगलेंड के रहाईशी मुतासर होंगे हेल्थ केर के तकसीम दर तकसीम मराकिस होने की वज़ा से स्कॉर्टलेंड वेल्ज और शमाली स्कॉर्टलेंड अपने कौाईदो जवापित वाजिया करेंगे ताहम वेल्ज और स्कॉर्टलेंड ने पहले से रखा है कि वो मरकजी हकूमत के फैसले की पासदारी करेंगे ये थी आज की एहम ट्रीन अपडेट जो आप लोगों के साथ शेयर की गई है उमीद करती हूँ के पसान आई होंगी इसी के साथ पिर मिलती हूँ मैं आप सब से लेटेस्ट अपडेट में तब तक आप सब अपना बुखुत क्या रखेगा थैंक्यू खुदा हाफिस